आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे चिडिया के आगे की संघर्स के बारे में तो चलिए सुरू करते हैं आगे की कहानी जब भोली चिडिया समुंदर से मिन्नते करने लगी फिर भी समुंदर ने उसे भगा दिया तो वो चिडिया हाथी के पास मदद के लिए गई और हाथी से बोली हाथी हाथी समुंदर सोखो समुंदर ने आग नहीं बुझाया आग ने लाठी नहीं जलाया लाठी ने साप को नहीं मारा साप ने रानी को नहीं डसा रानी ने राजा को नहीं समझाया राजा ने बढ़ई को नहीं डाटा बढ़ई ने खुटा नहीं तोर तुम्हारे एक छोटे से दाल के लिए मैं पूरा समुंदर सोख जाओ तुम जाओ यहां से फिर वो रोती हुचिडिया लत्ती के पास गई और उसके सामने रो रो के बोली लत्ती लत्ती हाथी जानो हाथी ने समुंदर नहीं सोखा समुंदर ने आग नहीं बुझाया आग ने लाठी नहीं जलाया लाठी ने साप को नहीं मारा साप ने रानी को नहीं डसा रानी ने राजा को नहीं समझाया राजा ने बढ़ई को नहीं डाटा बढ़ई ने खुटा नहीं तोरा खुटा में म हाथी को छानू जा यहां से फिर चिडिया उरी और चूहा के पास गई वो चूहा से भी यही बात बोली कि चूहा चूहा लत्ती काटो लत्ती ने हाथी नहीं छाना हाथी ने समुंदर नहीं सोका समुंदर ने आग नहीं बुझाया आग ने लाठी नहीं जलाया लाठी ने सा साप को नहीं मारा, साप ने रानी को नहीं डसा, रानी ने राजा को नहीं समझाया, राजा ने बढ़ई को नहीं डाटा, बढ़ई ने खुटा नहीं तोरा, खुटा में मेरा दाल है, अगर वो दाना नहीं निकला, तो मैं क्या खाऊंगी, क्या पीऊंगी, और क्या लेकर प अगर वो दाना नहीं निकला तो मैं क्या खाऊंगी क्या पीओंगी और क्या लेकर पर देशाँ बिल्ली उसकी बातों को समझ गई और बोली चलो मैं तुम्हारी मदद करूंगी देखती हूं कौन नहीं निकालता है तुम्हारा दाल का दाना तो आज इस वीडियो में इतना ही आगे की कहानी आपको अगले वीडियो में मिलेगी तब तक आप इस कहानी को देखे और अगर आप इस चैनल पर नए है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हर वीडियो की नोटिफीकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस कर लें